आपके मोबाइल फोन के बहुत बहुत ही ज़्यादा मज़िदार और यूसफूल ट्रिक्स को आज आप जानने वाले हो वीडियो को पूरा अंत तक देखना उसके बाद ही आप इन सब ट्रिक्स को ट्राई करना अगर आप ये डायल करोगे तो आपको ये पैनल देखने को मिलेगी जिसमें आपके फोन की सारी इंफोर्मेशन आपको दिखती है आपके phone और network के बारे में सारी जानकारी इन tabs में देखने मिलेगी और नीचे इस वाली tab में आपके battery की information देखने मिलेगी इसमें आप अपनी battery की health भी देख सकते हो battery की voltage भी देख सकते हो temperature कितनी है वो भी देखेगी और battery कौन सी technology यूज़ कर रही है यह आप यहाँ पर देख सकते हो और last में इस मज़दार चीज़ को आप देख सकते हो time since boot मतलब आखरी बार कब आपने अपने phone को reboot किया था यानि उसे off करके on किया था आपने यह ज़रूर notice किया होगा कि अगर आप बहुत दिनों तक अपने phone को reboot नहीं करते हैं तो phone slow हो जाता है पर अकसर आप भूल जाते होगी कि last आपने कब restart किया था तो इस tab में आप उसी information को देख सकते हो यहाँ पर यह दिखता है कि कितने घंटे कितने minutes और कितने seconds पहले आपने अपने phone को reboot किया था और battery information तो just इसका part है इसके साथ साथ आप users information और wifi information भी देख सकते हो क्या आप यह जानते हो कि आप उतने mobile के time को अपना password बना सकते है प्ले स्टोर में आपको यह सर्च करना है screen lock time password फिर आपको इस app को download करना है उसके बाद जब यह app install हो जाए तब इस app को खोलिए जब यह app open हो जाए उसके बाद इस पहली option को select करिए उसमें आपको यह recovery password पूछता है मतलब आपका time password बन जाएगा यह तो ठीक है पर time के बदले अगर आप इस password को भी डालोगे तब भी आपका mobile unlock हो जाएगा मतलब यह extra password है time primary password है और यह secondary password तो जैसे मैं यहाँ पर इंडिया लिख देता हूँ और save कर देता हूँ अब आपका time आपका password बन चुका है नमबर 3 चेक यो remote यह trick और भी ज़्यादा मज़दार है आपने यह तो जरूर सुनाओगा कि आपका camera ऐसी कई चीज़े देख सकता है जो आँखों से नहीं देखी जा सकती इसलिए अक्सर यह कहा जाता है कि आत्माएं camera में कैद हो जाती तो यह trick भी कुछ इसी तरह का है अपने TV remote को लो TV remote के आगे देखना एक small infrared sensor होगा अगर आप अपने remote की किसी भी बटन को प्रेस करोगे और आखों से देखोगे तब आपको कुछ नहीं देखने मिलेगा पर अगर अपने phone के camera से देखोगे और remote की किसी भी बटन को प्रेस करोगे तब आप हलकी हलकी red जब पिंक कलर की light को चमकते हुए देखो जब भी आपका remote ठीक से काम नहीं करता तब आप ये पता कर सकते हो कि remote खराब है या remote की battery कम हो गई गैमरे से देखते समय अगर कोई भी बटन प्रेस करने से ये light बहुत धिमी धिमी दिखेगी तो इसका मतलब remote की battery कम हो गई है इसलिए आपका remote सही से काम नहीं कर रहा और अगर कोई light ही न जले तो इसका मतलब आपका remote खराब हो चुका है और अगर light नॉर्मल ब्लिंक करते होए दिखे तो इसका मतलब आपका remote और battery 100% सही है ये actually infrared light है जो camera sense कर सकता है पर आपकी आँखे नहीं कर सकते अपने mobile में जब आप ये dial करोगे star hash 06 hash तो आपको ये number दिखेगा इसे कहते हैं IMEI number और क्योंकि आजकल हर mobile में dual sim होता है इसलिए आपको दो IMEI number दिखेगी इस IMEI number को आपको note करके रख लेना चाहिए क्योंकि ये आपके बहुत काम की आजकल की दुनिया का भरोसा नहीं किया जा सकता कब आपका mobile चोरी हो जाए पर by chance अगर आपका mobile खो जाए या चोरी हो जाए तब आपको 1% भी tension लेने की ज़रूरत नहीं है अगर आपके पास ये IMEI number है तो क्योंकि वो इनसान अगर वो अच्छा इनसान होगा तो वो simply mobile phone को पुलिस को दे देगा पर अगर वो evil minded होगा तब वो आपके phone को इस्तमाल करेगा अगर वो आपके phone को इस्तमाल करेगा तो वो कभी ने कभी phone में SIM जरूर लगाएगा और अगर आपके पास ये IMEI number है तो इस number को आप पुलिस के पास दोगे तो वो पुलिस उस number को सारे network operators को दे देता है जितने भी SIM companies है सब को दे देता है तो अगर वो चोर किसी भी SIM को लगाएगा तो उस SIM company को उस चोर के बारे में सारी information पता लग जाती है और SIM company वो information पुलिस को दे देता है और पुलिस फोन को खोज लेता है इसलिए अपने IMEI number को नोट करके जरूर रखना फिलाल में अपनी IMEI number आपको नहीं दिखा सकता मैंने इसे blur security purposes के लिए किया है क्योंकि आप तु जानते ही हो कि इस number से फोन के owner का पता लगाया जा कता है आप तु जानते ही होंगे कि कोई भी hacker आपके फोन को आराम से forward कर सकता है यानि आप जब किसी से बात करते हो तो उसे वो सुन सकता है तो एक ऐसा तरीका है जिससे आप ये चेक कर सकते हो कि आपका call forward होता है कि नहीं उसके लिए आपको इस code को dial करना होगा star hash to one hash उसके तीन सेकंड बाद आपके mobile में ऐसा कोई tab आएड़ा जिसमें ये लिखा होगा call forwarding voice not forwarded या फिर forwarded अगर आपके ये dial करने के बाद forwarded दिखा रहा है तो इसका मतलब आपका call कोई और सुन सकता है और इसके बाद आपको तुरंद customer care से बात करनी चाहिए लेकिन अगर not forwarded दिखा रहा है तो इसका मतलब सब कुछ सही है ये वीडियो आपको कैसा लगा नीचे comment जरूर करना वीडियो को लाइक और शेर जरूर करना